नमस्कार। बहुत से लोग क्या कहते हैं, अगर आपको कामयाब होना है, अगर आपको सफल होना है जीवन में, तो एक मन में एक तड़प होनी चाहिए। अब ये तड़प क्या होती है? कामयाब होने के लिए आपके अंदर एक तड़प, तड़प को आप ये भी कह सकते हो जुनून होना चाहिए। ठीक है, मान लिया सक्सेस होने के लिए जुनून होना चाहिए, कामयाब होने के लिए जुनून होना चाहिए, लेकिन ये जुनून लाए कहां से, कहां मिलता है ये जुनून? जुनून कैसे पैदा करें, अपने अंदर तड़प कैसे पैदा करें सफलता की, कुछ करने की, कुछ कर गुजर जाने की। बहुत से लोग यही कहते हैं सर प्रॉब्लम तो यहीं आती है। लोग कहते हैं जुनून पैदा करो, लोग कहते हैं अपने अंदर तड़प की आग पैदा करो, आग सफलता पाने के लिए, लेकिन वह आग, वह तड़प, वह जुनून अपने अंदर लाए कहां से सर? हमारे अंदर तो वो जुनून, हमारे अंदर तो तड़प है ही नहीं है सफलता पाने के लिए। और अक्सर लोगों के साथ में यही होता है, लोग सफलता पाना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं और कुछ जीवन में अचीव करना चाहते हैं, लेकिन वो यही कहते हैं सर हमारे अंदर तड़प नहीं है, हमारे अंदर जुनून नहीं है, हमारे अंदर कुछ करने की हिम्मत नहीं है। वो कहते हैं सर जुनून कैसे पैदा करें, how to create जुनून इन our heart, कैसे? तो आज अपन इसी के बारे में बात करेंगे कि मन में कामयाब होने के लिए तड़प कैसे पैदा करें। पता है आप जुनून, आपको भी पता होगा जुनून क्या होता है, तड़प क्या होती है। अगर आपको कुछ करने का जज्बा होता है ना, तो उस इंसान को रातों की नींद उड़ जाती है। उसके मन में 24 घंटे बस वही ख्याल आते हैं। और आपके जीवन में भी कभी न कभी ऐसा मौका, कभी न कभी ऐसा एक अवसर, एक ओकेजन आया होगा जब आपके मन में भी ऐसा उत्साह, आपके मन में भी ऐसा जुनून, आपके मन में भी ऐसी तड़प पैदा हुई होगी। याद करना। अब आप अपने अंदर जुनून, तड़प कैसे पैदा करें? सबसे पहले तो कोई भी कार्य जबरदस्ती न करें। आपको कह दिया कि ये कार्य करना है, उस आ, उस का, उस वर्क में अगर आपका मन नहीं है ना, तो वो वर्क नहीं करे, मना कर दे। जब उस कार्य में आपका मन नहीं होगा तो वहां फिर आपका जुनून, आपकी तड़प कैसे पैदा होगी? मान लो कोई, मान लो अगर आप कोई जॉब कर रहे हो या बिजनेस कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो और रोज सुबह उठते हो और अगर बेमन से अगर आप अपने जॉब पे जा रहे हो, अगर आप बेमन से आप अपने बिजनेस पर जा रहे हो, तो समझ लेना बस आपके अंदर उसके लिए जुनून नहीं है, आपके उसके लिए तड़प नहीं है। अगर आप बिना अलार्म के सुबह जग जाते हो और जल्दी उठ के अपने काम पर जाने के लिए उत्साही रहते हो, एक जुनूनी रहते हो, तो समझ लेना कि आप अपने काम के प्रति जुनूनी हो।
आपको लगता है सुबह उठ के आलस आता है और बोरिंग आता है, अगर आपके अपने काम पर जाने के, तो समझ लेना कि आप मजबूरी में वह काम कर रहे हो। और बहुत से लोगों के साथ में होता है, बहुत से लोग क्या करते हैं, उस वर्क के साथ में, उस जमाने के साथ में अपने आप को ढाल लेते हैं, बस एक कंफर्ट जोन में फंस जाते हैं। उनको लगता है नहीं यार अब चल रहा है चल रही है, वो अपने passion को भूल जाते हैं, वह अपने जुनून को भूल जाते हैं। आपकी रुचि हो जिसमें कार्य करें, आपको लगता है कि यार मुझे उसमें रुचि है तो उसमें आप कार्य करें, भले उसमें रोज का आधा घंटे ही दें, भले उसमें रोज का दस मिनट ही, लेकिन जरूर दें। अपने passion को समय दें, तभी आप अपने कार्य के प्रति जुनून जगा पाओगे। बहुत से क्या होता है पता है आपको, बहुत से लोग करना बहुत कुछ चाहते हैं, किसी और फील्ड में जाना चाहते हैं, लेकिन किसी दूसरे फील्ड में जा जाता है। बहुत से जने बिजनेस करना चाहते हैं लेकिन गवर्नमेंट जॉब लग जाते हैं। वो कुछ करना चाहते हैं लेकिन कुछ कर नहीं पाते। क्यों? क्यों उनकी पारिवारिक जिम्मेदारियां हर तरह से, वो सामाजिक, अपने दोस्तों के हिसाब से हर चीज़ से एक बंद गए होते हैं, वो अपने passion को समय नहीं दे पाते। मान लिया कि आपके पास में, अब आपके पास में वो वक्त नहीं कि आप अलग से कुछ करें, आप जो कर रहे हो जो करें, लेकिन अगर आपके अंदर passion पैदा करना है ना, अगर आपके अंदर जुनून करना है ना, तो रोज आधा घंटा अपने passion को समय दीजिए, कुछ न कुछ समय निकालिए अपने उस लक्ष्य के लिए कि जो आप जिंदगी में पाना चाहते थे और आप नहीं पा सके। जैसे कि आपको कुछ अदर करना था और आप अभी कुछ अदर कर रहे हो, तो उस अदर करने के लिए आप रोज आधा घंटा दीजिए और उसमें हमेशा धीरज रखें। क्यों? क्योंकि आप रोज का आधा घंटा दे रहे हो, जरूरी नहीं कि वो सक्सेस हो नहीं, लेकिन आपका passion वो जिंदा रहेगा। अगर आपने अपने passion को, आपने अपने किसी लक्ष्य के ऊपर टाइम नहीं दिया और अगर आप इस संसार से चले गए तो आपको एक न एक रिग्रेट तो रहेगा कि मैंने अपने passion के लिए समय नहीं निकाला, मैंने अपने रुचि के सम, रुचि के विषय के लिए मैंने कार्य नहीं किया, मैं जिंदगी भर बिना रुचि का कार्य ही करता रहा। तो ऐसा कार्य आप क्यों करते हो? हो सकता है कि आपके पास पारिवारिक मजबूरियां हो, आप कुछ नई रिस्क नहीं उठा सकते हो, लेकिन कम से कम चौबीस घंटे में से एक घंटा तो अपने passion के लिए आप दे सकते हो। और अगर एक घंटा अगर आपने अपने passion के लिए दे दिया ना, तो दावा है मेरा आपसे, रोज एक घंटा आपने अपने passion के लिए दे दिया ना, तो आप जीवन में कभी नहीं रुकोगे, आप अपने passion को लेकर जी पाओगे। कम कहते हैं लोग, कहते हैं ना कंफर्ट जोन को छोड़िए। कंफर्ट जोन क्या होता है?
आपकी एक नौकरी फिक्स हो गई कंपनी में, आपको एक कार्य फिक्स दे दिया है, बस आप डेली रूटीन जा रहे हो, वो कार्य कर रहे हो, घर पे आ रहे हो, घर के डेली रूटीन कार्य कर रहे हो, वापस ऑफिस जा रहे हो, वापस आ रहे हो, एक एक इकोनॉमिक सिक्योरिटी आपको मिल गई है। तो बस अब आप कुछ नया करने से डरते हो। आपको लगता है कि यार अगर मैं कुछ नया करूंगा, ये जॉब छोड़ दूंगा तो मुझे मुश्किलों का सामना देखना पड़ेगा, मुझे मेरे परिवार को इकोनॉमिक ट्रबल का सामना करना पड़ेगा। हर तरह से आप ये सब चीज़ें मतलब थिंकिंग करते हो। अगर मैंने ये कंफर्ट जोन छोड़ा तो मेरे फैमिली, मेरे फ्रेंड्स, मेरे रिलेटिव, सारे सब तरह से मुझे प्रेशर आएगा कि यार तूने ये क्या कर दिया और अपने परिवार के लिए ये क्या कर दिया। तो मैं भी यही कहता हूँ आपको कि आप कंफर्ट जोन तब तक न छोड़े जब तक आपको कोई अदर सोर्स नहीं मिल जाए इनकम का। आप अपने passion, अपने कंफर्ट जोन के साथ में रोज एक घंटा अपने passion को दीजिए, और जब आपका passion इनकम क्रिएट करने लग जाए, उससे आपकी फैमिली डिपेंड हो जाए, तब आप उस कंफर्ट जोन से बाहर निकलिए और तब पूरा समय अपने passion को दीजिए। वरना आपने अगर कंफर्ट जोन शुरुआत में छोड़ दिया और अपने passion को समय दे दिया तो आप अपनी फैमिली के साथ में आप अपने passion को नहीं जी पाओगे। क्यों? क्योंकि आपके पास में आर्थिक जरूरतें भी तो हैं, आर्थिक मजबूरियां भी तो हैं। तो तब तक कंफर्ट जोन न छोड़े तब तक आपके उस passion से इनकम सोर्स शुरू न हो जाए। तो जीवन में आप इस तरह अपने अंदर जुनून, अपने अंदर तड़प पैदा कर सकते हो।